नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं मोंट्रेक्स कन्वेंशन क्या है। जैसे आपको पता है कि रूस और यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है उसके बीच में मोंट्रेक्स कन्वेंशन काफी सुर्खियों में आ रहा है। जो यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने तो तुर्की का काफी ज्यादा शुक्रिया अदा कर दिया कि भैया आपने मोंट्रेक्स कन्वेंशन जो है वो लागू कर दिया है, उसके तहत आप क्या कर पा रहे हैं, यानी तुर्की के पास क्या पावर आ रही है कि वो रूस के जहाजों को जो पानी में जो चल रही हैं युद्ध के जहाजों को रोक सकता है, उनको ब्लैक सी के अंदर एंट्री करवाने से रोक सकता है। तो हम जानेंगे कि तुर्की के पास इतनी पावर है कि वो किसी दूसरे देश के पानी में चलने वाले युद्ध के जहाजों को रोक पाए। पानी क्या किसी एक देश के अंडर आ सकता है? तो ये सारी बातें जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और फिलहाल तुर्की का नाम तुर्की नहीं तुर्की हो गया है, क्योंकि इन्होंने हाल फिलहाल में अपने देश का नाम बदला है। तो इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। जैसे कि आपको पता है कि यूक्रेन और रूस के रूस के बीच में जो युद्ध चल रहा है और उसके जवाब में तुर्की जो है वो मोंट्रेक्स कन्वेंशन को लागू कर सकता है, करने को तैयार नहीं हुआ है, इसका ध्यान रखना, ये गलत है यहाँ पर, ओके, कर सकता है, इसने लागू नहीं किया अभी, हाँ या ना इसका कोई भी जवाब नहीं आया है। अच्छा, इस घोषणा में कि यूक्रेन में युद्ध जैसी स्थिति बन गई है, देखिए एक स्थिति होनी चाहिए मोंट्रेक्स कन्वेंशन को लागू करने की, वो है युद्ध की स्थिति, क्लियर। और आपको पता है रूस और यूक्रेन के बीच में चल रहा है युद्ध, तो तुर्की के पास ये पावर आती है मोंट्रेक्स कन्वेंशन के तहत कि वो रूसी जहाजों को, रूसी युद्ध जहाजों को जो पानी में चल रहे हैं, रूसी युद्ध जहाजों को बोस्पोरस और Dardanelles जो जल संधि है उसके माध्यम से ब्लैक सी के एंड ब्लैक सी के अंदर एंट्री करने से वो रोक पाए। तो इतनी पावर जो है वो तुर्की के पास जाती है मोंट्रेक्स कन्वेंशन के तहत। अब ये मोंट्रेक्स कन्वेंशन क्या है एक तो ये समझेंगे, साथ ही साथ ये बोस्पोरस और Dardanelles जो जो जल संधि है इसके बारे में भी हम जानने वाले हैं। एक बार जरा मैप के थ्रू हम इन चीजों को समझ लेते हैं। देखिए ये रहा तुर्की और यहाँ पर जो आपको देखेगा ना ये एजियन सी, ये हो गया एजियन सी, और यहाँ पर जो है यह है Dardanelles, Dardanelles जल संधि होगी और ये होगी बोस्पोरस जल संधि। तो क्या है, जो रूस के जो जहाज है वो यहां से आएंगे और इस जल संधि से होके निकलेंगे। जल संधि यानी स्ट्रेट क्या होती है, स्ट्रेट वो होती है कि दो बड़े बड़े भूमि के भागों को जल के द्वारा जोड़ा जाता है, उस जल को बोला जाता है एक तरीके से स्ट्रेट। तो ये जो स्ट्रेट है यहां से जाएंगे, यहां पर एंट्री करेंगे, सी ऑफ मरमरा में अंदर एंट्री करेंगे और इस सी ऑफ मरमरा से यहां से होते हुए, यहां से बोस्पोरस जल संधि से होते हुए ब्लैक सी के अंदर आ जाएंगे। और जब वो ब्लैक सी में आ जाएंगे तो ये रहा यूक्रेन, और यूक्रेन का यहाँ पर जो एरिया है वह ओडिशा एरिया है यहाँ पर, यानी उसका क्षेत्र है। तो वो जो है वो जहाज जो है यहाँ पर जाके इस एरिया के ऊपर अटैक करना चाह रहे हैं रशिया के जहाज।
तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि मोंट्रेक्स कन्वेंशन के तहत तुर्की के, Turkey के पास इतनी पावर आ रही है कि वो यहाँ से एंट्री ही बंद कर दे रशिया के जहाजों की। क्लियर यहाँ पर। अब यहाँ पर आगे देखो जरा, ये हो गया मेडिटेरियन सी हो गया, यानी भूमध्य सागर हो गया। भूमध्य सागर से यहाँ से एंट्री करेंगे, ये हो गया एजियन सी, ये हो गया Dardanelles जल संधि, ये हो गया सी ऑफ मरमरा, ये हो गया आपके सामने बोस्पोरस जल संधि होगी, यहाँ पर हो गया Black Sea. क्लियर। तो यहाँ से एंट्री करने से रोका जा रहा है ताकि वो यहाँ पर जहाज आएंगे नहीं और यूक्रेन के ऊपर अटैक करेंगे नहीं। फिर आपका दिमाग जाएगा या फिर आप सोचेंगे कि सर ये रहा रशिया, देखिए छह जो देश हैं वो Black Sea के अंदर खुलते हैं। कौन सा हो गया? बुल्गारिया एक हो गया, रोमानिया दो हो गया, यूक्रेन तीन हो गया, रशिया चार हो गया, जॉर्जिया पांच हो गया और छठा Turkey हो गया। क्लियर। तो कहता है ये जो छह देश जो है ऑलरेडी जो है वो यहाँ पर एक तरीके से Black Sea में तो खुलते हैं। तो यहाँ पर जो रशिया जो है यहाँ से अपनी जहाज लेके आ रहा है, सर रशिया क्या पागल है क्या? रशिया यहाँ से जहाज नहीं ला सकता क्या? यहाँ पर अटैक कर दे यहाँ से। तो समझो जरा, ये जितने भी बड़े जो देश होते हैं ना, जितने बड़े देश हैं, ये अपनी जहाज यानी जो समुद्री जो जहाज होती हैं युद्ध के लिए या फिर जो नौसेना जो जहाज होती हैं वो एक जगह पे नहीं रखते हैं। ये ये पूरे देश के अंदर या पूरे देश के या पूरी दुनिया के अंदर घुमाते रहते हैं और जिस देश के नजदीक से गुजरते हैं वहां कहते हैं कि भैया हम जल अपना अभ्यास कर लेते हैं नौसैनिक। जैसे हाल फिलहाल में भारत के साथ नौसैनिक अभ्यास किया गया था। तो ये जो देश ये जो देश हैं बड़े बड़े, अपनी नौसैनिक जहाजों को मतलब पूरे दुनिया के अंदर घुमाते रहते हैं। साथ ही साथ इनके इतने बड़े बड़े जहाज चलते हैं जो व्यापार के अंदर काम आते हैं, उनकी रक्षा के लिए भी इनके साथ भेजते रहते हैं। तो यहाँ पर ये सारा टाइम यहाँ पर खड़ा नहीं रखते हैं अपनी जहाजों को। तो यहाँ पर है नहीं रशिया के पास यहाँ पर अपनी कोई जहाज, जो नौसैनिक जहाज है वो यहाँ पर है नहीं। तो इसलिए वो बुलाएंगे, क्योंकि युद्ध जो है माहौल हो गया है, ये ओडिशा क्षेत्र है, वो कहेंगे कि आओ भैया अटैक करना है ओडिशा क्षेत्र के ऊपर। तो बुलाएगा, बुलाएंगे तो आएंगे कहाँ से? बुलाएंगे तो एंट्री तो यहीं से होगी ना, ये देखो एंट्री तो यहीं से होगी। फिर एक सवाल उठता है कि सर ये कैस्पियन सी रहा, भैया यहाँ से एंट्री नहीं हो सकती, सर ये जमीन से उठा के यहाँ नहीं ला सकते क्या? नहीं भाई, जो समुद्री जो जहाज होते हैं वो बनते भी समुद्र के अंदर है और चलते भी समुद्र के अंदर है, उसको रास्ते मतलब ये जमीन का रास्ता है, इससे एंट्री नहीं करवाई जा सकती। I hope so ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। एक बार सारा रफ कर देता हूँ, फिर से समझा देता हूँ। देखिए ये है तुर्की, और ये जो आप छोटा सा जो क्षेत्र देख रहे हो ना, मैं ये बना देता हूँ, ये भी तुर्की है। तुर्की जो होता है, जो तुर्की जो देश है वो एक तरीके से थोड़ा बहुत उसका हिस्सा यूरोप में आता है और ज्यादातर हिस्सा उसका एशिया में आता है। क्लियर यहाँ पे? तो ये दोनों ही फायदे उठाता है, एशिया के भी और यूरोप के भी, मतलब सब चीजों के इसके फायदे में फायदे ही हैं। क्लियर हो गया यहाँ पर। तो तुर्की के पास अभी देखेंगे कि मोंट्रेक्स कन्वेंशन क्या है, जिसके पास कितनी पास पावर है कि वो रशिया के जहाजों को आने से एंट्री कर सकते हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो तुर्की रशिया से खतरा मोल ले रहा है, तो वो भी एक तरीके से युद्ध में कूद रहा है कि भाई वो रोक रहा है किसी के जहाज को। तो ये हम सब जानने वाले हैं।
क्लियर यहाँ पे। अच्छा, ये जो है आपके सामने ध्यान रखना, ये है क्रीमिया, यूक्रेन का पहले कभी हिस्सा हुआ करता था। 2014 के अंदर रशिया ने यहाँ पर जनमत संग्रह करवाया। जनमत संग्रह करवाने के कारण यहाँ के लोगों ने कहा कि भैया हम तो रशिया में मिलना चाहते हैं, तब से यहाँ पर रशिया ने अपना कब्जा कर रखा है। क्लियर हो गया यहाँ पर। अब आगे चलते हैं, अब देख लेते हैं कि बोस्पोरस और Dardanelles जल संधि की कुछ बातें। देखिए, बोस्पोरस और Dardanelles जो जल संधि है, जल डमरू मध्य कह लो या फिर आप इसको जल संधि कह लो, इसे तुर्की जल संधि या फिर ब्लैक सी जल संधि, इन नाम से भी जाना जाता है। ये क्या काम करते हैं, ये एजियन सागर होगी, ब्लैक सी होगी और मरमरा सागर होगी, इन तीनों सागर को आपस में जोड़ती हैं। क्लियर। और ये एकमात्र मार्ग है जिसके माध्यम से ब्लैक सी में जितने भी मौजूद बंदरगाह हैं वो मेडिटेरियन यानी भूमध्य सागर से जुड़ते हैं और बाकी के अन्य बंदरगाहों से उनको उन तक पहुंच मतलब वो पहुंचा जा सकता है। किससे, किसके माध्यम से? इनके यहाँ से बोस्पोरस और Dardanelles से तो निकलना पड़ेगा ना, जो जितने भी ब्लैक सी के बंदरगाह हैं वहां पर खड़े जहाजों को इन जल संधियों से तो निकलना पड़ेगा, और ये जहां यहां से निकलेंगे इन जल संधियों से, फिर वो जाके भूमध्य सागर या फिर जितने भी अलग अलग बंदरगाह हैं उन तक वो पहुंच पाएंगे। अब आपको जानकर हैरानी होगी, यहां से लगभग एक साल के अंदर ये जो दो आपके सामने स्टेट बोली ना मैंने, बोस्पोरस और Dardanelles, लगभग अड़तालीस हजार जहाज एक साल में यहां से गुजरते हैं, इतना ज्यादा व्यस्त है। और ये देखिए लगभग तीन मिलियन बैरल से अधिक तेल जो दैनिक हर रोज वैश्विक आपूर्ति का लगभग तीन परसेंट हिस्सा है, जिसका अधिकतर उत्पादन कहां से होता है? रूस से, अजरबैजान से, कजाकिस्तान से, वो यहां से होकर गुजरता है इन दो जल संधियों से, बोस्पोरस और Dardanelles. तो देख रहे हो कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी एक सवाल आपके दिमाग में ये बनेगा, क्या किसी देश के पास इतनी पावर आ सकती है क्या? बेशक आ सकती है। देखिए जरा, आपको पता है स्वेज नहर, स्वेज नहर के ऊपर अधिकार किसका है जो किराया वसूलता है? इजिप्ट हो गया। अभी हाल फिलहाल में इजिप्ट ने स्वेज नहर के ऊपर किराया बढ़ा दिया है क्योंकि उनकी आर्थिक हालत जो है वो खराब हो चुकी है, तो कहा कि भैया हम किराया बढ़ाने वाले हैं, तो वो बढ़ा सकते हैं। ठीक ऐसे ही यहां पर बोस्पोरस और Dardanelles जल संधि के तहत ये जो है वो पानी के ऊपर अधिकार नहीं जता रहे हैं, जो ये जो देश है वो पानी के ऊपर अधिकार नहीं जता रहे, ये कह रहे हैं कि हम जो है वो रास्ता, रास्ता जो है वो हमारा है, उस रास्ते के ऊपर अधिकार जता रहे हैं। क्लियर हुआ? साथ ही साथ ये जो मार्ग है, ये जो रास्ता है, इस ये जो ब्लैक सी से होकर क्या होता है कि यूरोप और बाकी के दुनिया में बड़ी मात्रा में लोहा, इस्पात और कृषि के उत्पादों को भेजने में भी सहायक होता है। भैया जैसे ब्लैक सी में एंटर करेंगे तो यूरोप में पहुंच आसानी से हो जाती है। क्लियर हुआ? अब बात कर लेते हैं मोंट्रेक्स कन्वेंशन के बारे में। यह समझौता हुआ था Australia, Bulgaria, France, Greece, Japan, Romania, Yugoslavia, United Kingdom हो गया और सोवियत संघ यानी उस वक्त यूएसएसआर हुआ करता था, और तुर्की के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था 1936 में ये लागू हो गया था। अब यहां पर क्या था, ये जो रास्ता यानी जो जल संधि है इससे संबंधित मोंट्रेक्स कन्वेंशन जो है वो तुर्की को इतनी पावर देता है कि वो ब्लैक सी के अंदर, ब्लैक सी के अंदर जो ये मार्ग है उसके ऊपर वो अपना कंट्रोल स्थापित कर सकता है। अभी कंट्रोल आपको पता होगा कि नहीं पता है तो अभी थोड़ी देर में मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी जहाज, जो युद्ध के जो जहाज है वो एंट्री करनी होती है ब्लैक सी के अंदर, भले ही वो प्रैक्टिस के लिए एंट्री कर रहे हों या फिर जा रहे हों ऐसे ही मतलब किसी भी देश में फिर से मतलब एक्सरसाइज करने, तो वो आठ दिन पहले या पंद्रह दिन पहले तुर्की को एडवांस में बताएंगे कि हमें आपके इस रास्ते से गुजरना है। तो इस चीज को ध्यान रखना आपको। देखिए अभी यहाँ पर एक चीज आपको और ध्यान रखनी है कि जो आपको मैंने बताया ना कि दो हज़ार चौदह के अंदर क्रीमिया जो अभी फिलहाल किसके अंडर है, रूस के अंदर, तो क्रीमिया में एक जगह है सेवस्तोपोल। सेवस्तोपोल जो है एक जगह है जहां पर रूस का नौसैनिक अड्डा है। अभी मैंने आपको क्यों बताया ये नौसैनिक अड्डा है, देखिए नौसैनिक अड्डा का मतलब ये हुआ कि क्रीमिया के अंदर यहां पर इस अड्डे पे, इस नौसैनिक अड्डे के ऊपर या इस बेस के ऊपर जहाज बनते होंगे, जहाज बनते होंगे तो यहां पर क्या होता है कि जहां से जो, जो भी अपना बंदरगाह होता है, जहाज बनती है वहां से, तो वहां पर उसका रजिस्ट्रेशन किया जाता है। जैसे कि हमारे भारत में गोवा शिपयार्ड है, तो गोवा शिपयार्ड के जो यहाँ पर क्या होता है कि बंदरगाह पे जो जहाज बनती है गोवा के, तो वहां पर उसी को उसी गोवा बंदरगाह पर रजिस्टर किया जाता है, यानी जहां से जहाज बनेगी उसी बंदरगाह पे उसको रजिस्टर कर लिया जाता है। तो ये जो नौसैनिक अड्डा है यहाँ से कुछ ना कुछ तो बना होगा, कोई ना कोई जहाज तो बनी होगी और उसको इस नौसैनिक अड्डा पर रजिस्टर किया गया होगा। अभी मैंने क्यों बोली बात, थोड़ा सा आपको धैर्य रखना है क्योंकि यही लूप होल है इस मोंट्रेक्स कन्वेंशन का कि भाई मोंट्रेक्स कन्वेंशन के तहत क्या है, तुर्की जो है वो रोक सकता है, एंट्री रोक सकता है ब्लैक सी के अंदर, जो रूस की जो जहाज है वो एंट्री कर रही है इस ब्लैक सी के अंदर, उसको ये रोक सकता है। ये मोंट्रेक्स कन्वेंशन के तहत उसको पावर मिल गई। लेकिन वहां पर जो मैंने आपको बात बोली कि जो नौसैनिक अड्डा है कहां पर, क्रीमिया के अंदर, सेवस्तोपोल के अंदर, वहां पर कोई ना कोई जहाज बनी होगी और उस जहाज का रजिस्ट्रेशन किया गया होगा उस वहां पर नौसैनिक अड्डे के ऊपर। तो ये चीज ध्यान रखनी है। अभी क्यों बोली है, थोड़ा सा आपको धैर्य रखना है। अब यहां पर देखना है आपको, हालांकि जहाजों को भूमध्य सागर और आगे जाने के लिए मोंट्रेक्स कन्वेंशन के तहत तुर्की द्वारा नियंत्रण, ये जो दो जल संधि हैं इनसे गुजरना पड़ता है। ओके, अब देखिए जरा, Dardanelles और बोस्पोरस जल संधि के माध्यम से जहाजों को सैन्य युद्ध युद्धपोतों के गुजरने की सीमा जो है वो निर्धारित करता है कि यहाँ पर कुछ चीजें शामिल हैं इस मोंट्रेक्स कन्वेंशन में कि ये बोला गया है कि युद्ध की स्थिति में यह समझौता तुर्की को नौ सैनिक युद्धपोतों को, युद्धपोत जो यानी कि जो जहाज आएंगी, अब जो रूस मंगाएगा कि भैया आओ अटैक करना है यूक्रेन के ऊपर, तो वो इस आने वाले जहाज को रोक सकता है क्योंकि उसके पास इतनी पावर आती है इस एग्रीमेंट के तहत जो 1936 में किया गया था। क्लियर। अब यहां पर देखना है कि देखिए ये जो ब्लैक सी के अंदर मैंने आपको बताया ना, रोमानिया, बुल्गारिया, जॉर्जिया, रूस और यूक्रेन, ये सारे जो हैं वो ब्लैक सी के अंदर खुलते हैं और इनका जो रास्ता है वो इस जो दो मार्ग हैं यहाँ से होकर निकलना पड़ता है। तो, तो ये क्या करते हैं, इनके जो भी जो युद्ध के जहाज हैं वो जब भी आते हैं यहाँ से निकलते हैं या आते हैं तो इनको आठ दिन पहले तुर्की को बताना होता है और ये जरूरी है इस मोंट्रेक्स कन्वेंशन के तहत। साथ ही साथ अगर कोई दूसरे देश का जहाज आना चाहता है तो उसको पंद्रह दिन पहले तुर्की को बताना होगा कि वो यहीं इस रास्ते से गुजरने वाला है, ये सब करना पड़ता है। ओके, तो तुर्की ने तुर्की ने पहले क्या इस कन्वेंशन का यूज किया, इन कन्वेंशन के तहत जो पावर है उनका कभी यूज किया? बेशक यूज किया। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जो धुरी शक्तियां थी यानी जो एक्सिस पावर थी वो यूएसएसआर के ऊपर अटैक करना चाह रही थी और इस रास्ते से गुजरना चाह रही थी, लेकिन तुर्की ने उनको रोक दिया था। ठीक वैसे ही सोवियत यूएस जो सोवियत नौसेना है वो भूमध्य सागर में युद्ध कर, युद्ध मतलब करने के लिए जा रही थी, तुर्की ने उनको भी रोक दिया था। तो ऑब्वियसली तुर्की ने इस पावर का यूज किया हुआ है। अब आगे चलते हैं, देखिए वर्तमान में जो संकट है तुर्की की भूमिका क्या है देख लेते हैं। देखिए वर्तमान स्थिति में तुर्की सरकार के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सामने यह आ रही है कि वो यूक्रेन और रूस इसके साथ तो इसके दोनों ही संबंध अच्छे हैं, साथ ही साथ 1952 में तुर्की जो है वो NATO का सदस्य बन गया था। अब रूस से तो वो एक तरीके से वो परेशान करना नहीं चाहता, क्योंकि जो सी ऑफ मरमरा है वहां पर काफी संख्या में टूरिस्ट आते हैं रूस की तरफ से और इतने ज्यादा आते हैं और इतना ज्यादा रेवेन्यू मिलता है तुर्की को कि वो फाइनेंशियल क्राइसिस से कभी आता है तो ये जो टूरिस्ट हैं उसको फाइनेंशियल क्राइसिस से बाहर निकालते हैं। तो वो रूस को तो किसी कीमत पर नाराज करेगा नहीं, साथ ही साथ वो NATO का सदस्य है तो वो अपनी एक तरीके से कहीं भाई मैं आपके साथ हूं तो मुझे थोड़ा बहुत आ, मतलब दिखाना होता है ना कि मैं भी आपके साथ हूं, समर्थन दिखाना है, तो समर्थन दिखाना है तो उसको कोई ना कोई कदम उठाना ही पड़ेगा। तो ये अब देखने वाली बात है कि वो करने क्या वाला है और बहुत सोच समझ के उसे बैलेंस तरीके से चलना होगा यहाँ पर। अब यहाँ पर तुर्की ने एक तो ये बात बोली कि देखिए अगर युद्ध होगा तो मैं इस चीज को लागू करूंगा मॉन्ट्रेक्स जल संधि को, लेकिन तुर्की बोला कि भैया मैं तो युद्ध मान ही नहीं रहा हूं इसको, युद्ध की स्थिति में मोंट्रेक्स कन्वेंशन लागू होगा ना। तुर्की ने बोला मैं तो मोंट्रेक्स कन्वेंशन यानी लागू तो तब करूंगा जब युद्ध होगा, मैं तो युद्ध मान ही नहीं रहा, ये तो एक मिलिट्री एक्सरसाइज है या फिर कहें कि मिलिट्री ऑपरेशन है, तो यहां से मैं कैसे कहता हूं कि भैया मैं मोंट्रेक्स कन्वेंशन लागू करूं। तो ये बात समझ में आई, तुर्की ने ये बात बोल दी। साथ ही साथ तुर्की ने ये कहा देखिए इस संधि में एक क्लोज आता है, उस क्लोज में जो ब्लैक सी है वहां पर पहुंचने वाले वो सभी के सभी रूसी युद्ध पोतों को तो नहीं रोक सकता ना, वो कुछ एक को रोक सकता है, और कुछ एक को, को जो मतलब जिनको वो नहीं रोक सकता वो कौन से, वो है पंजीकृत जो रजिस्टर्ड है। अब ध्यान से सुनना, अब जो मैंने आपको बोली ना कि क्रीमिया के ऊपर अधिकार है किसका, रूस का, और क्रीमिया के ऊपर अपना नौसैनिक अड्डा है किसका, रूस का। तो वहां पर उस नौसैनिक अड्डे में कुछ कोई ना कोई ना जहाज बनी होगी और वहां पर उसका रजिस्ट्रेशन हुआ होगा। अब रजिस्ट्रेशन हुआ है तो वो वापस अपने उस बेस के ऊपर आना चाहती होगी जहाज, तो यहां पर इस जहाज को अपने पास वापस आने में तुर्की रोक नहीं सकता। यह मोंट्रेक्स कन्वेंशन में लिखी हुई बात है कि भाई आप उस रजिस्टर्ड जहाज को अपने बेस पे आने से रोक नहीं सकते। फॉर एग्जांपल उस नौसैनिक अड्डे के ऊपर पंद्रह जहाज बनी होंगी और यहां पर जो पंद्रह की पंद्रह वापस आ रही हैं, तुर्की ने मतलब जो रूस है इसने वापस बुला लिया तो तुर्की के पास पावर नहीं है इनको रोकने की। ये जो बात बोली गई है ये मोंट्रेक्स कन्वेंशन के अंदर है। तभी तो तुर्की बोल रहा है कि भैया हम इसके अंदर सारी चीजों को तो नहीं रोक सकते ना, सारी जहाजों को। हाँ, अगर उसने पंद्रह मंगाई, पंद्रह ही बनी हुई थी, पंद्रह आ रही हैं, या फिर कहेंगे उसने तीस मंगवा ली अपने जहाजों को, कभी आओ तीस आओ, लेकिन पंद्रह ही जो है वहां पर रजिस्टर थी, उनको तो हमने जाने दिया, लेकिन बाकी पंद्रह को तो जो है हम रोक सकते हैं। तो एक ये तरीके से हो गया यहाँ पर, क्लियर। साथ ही साथ यहां पर एक आर्टिकल 19 आता है इसी संधि के तहत, जिसमें कुछ एक एग्जाम्पशंस दी गई हैं यहां पर रूसी युद्धपोतों को। एक तो यहां पर देखिए एक सबमरीन होती है ना, सबमरीन को भी ये नहीं रोक सकते क्योंकि वो अंडर वाटर होकर निकलती है, तो इनके पास इतनी पावर नहीं उस सबमरीन को रोक पाए वहां पर। साथ ही साथ यहां पर जो है रूसी युद्धपोतों को ब्लैक सी में प्रवेश करने और या बाहर निकलने के तुर्की की पावर कम करता है ये आर्टिकल 19 जो इस संधि के तहत हुआ है। इसमें क्या बोला गया है कि युद्ध में शामिल देशों के युद्धपोत जो अपने जल क्षेत्र में, में न होकर, चाहे वो ब्लैक सी के उनके अधिकार क्षेत्र में आता हो या नहीं आता हो, वो सभी उस काला ब्लैक सागर के अंदर एंट्री कर सकते हैं। तो ये जो चीज बोली गई है यहाँ पर, ये ऑलरेडी इस मोंट्रेक्स कन्वेंशन को वीक करती है। यहाँ पर देखिए भैया, ये जो प्रेसिडेंट है यूक्रेन के, इन्होंने कह दिया कि मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं प्रेसिडेंट किनका, तुर्की का, जिन्होंने यहाँ पर एर्दोगन जी ने क्या किया है कि रोक दिया है मतलब रूस की जहाजों को आने के लिए ब्लैक सी के अंदर। तो देखिए भैया, इन्होंने रोका नहीं है, इन्होंने अपनी बात स्पष्ट करी तुर्की ने कि भाई हमने कोई नहीं रोका है, हम तो युद्ध मान ही नहीं रहे, ये एक मिलिट्री ऑपरेशन है तो इसके तहत हम नहीं रोक सकते। तो रूस को तो ये नाराज करेगा नहीं। साथ ही साथ अब रूस जो है वो इस ये जो एग्जम्पशन दी गई है इसका डेफिनेटली वो यूज करेगा अगर आने वाले टाइम में तुर्की जो वो इसको रोकता भी है तो। उम्मीद करता हूं कि ये मोंट्रेक्स कन्वेंशन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो समझ में आ गया होगा तो मुझे कैसे समझाएंगे कि आपको समझ में आया है, तो ये लाइक का बटन जो दिख रहा है ना उसे प्रेस करके, साथ ही साथ और भी अच्छे से समझा सकते हैं। सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा वो लाल कलर का, उसका रंग उड़ाकर मुझे समझा सकते हैं। अच्छा, कोई कमेंट भी कर सकते हैं कि भैया सर हम आपको समझ में आ गया। पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये सब चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। तो समझ में आ रही होंगी तो थम्स अप जरूर करना। तो बस आज के लिए इतना था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.